वेलो गाईज, वेलकम बैक टो माई किचन, तो आज मैं बनाने जा रहे हूं बैंगोल ग्राम सबजी यानि कावेली चने, तो मैंने यहां पर डेड़ कव कावेली चने भीगो के रखे थे, ओवरनाइट भीगो के रखे थे, यह देखो हमारे चने एकदम परफेक्ट तरीके स भीग चुके हैं, यह देखो बड़े-बड़े एकदम, फूले-फूले एकदम अच्छी तरह से भीग चुके हैं, यह देखो बिलकुल पास से दिखाओंगी, मैं आपको, प्रफेक्ट तरीके से भीग रखे हैं, तो यहां पर मैंने यह बिलकुल अच्छे से साफ पानी द से धोके तो गैस देखो मैंने ये बिलकुल साफ पानी से धो लिये हैं अच्छे से रफ करके बिलकुल साफ हो गए हैं और आलू भी मैंने यहां पे जो कच्छे आलू लिये हैं चार वो भी मैं वाइल कर दूंगी जनो के साथ तो ये भी मैंने बिलकुल साफ पानी से धो लिय एक गंटा पहले मैंने आलू भी पानी में भीगो लिये थे क्योंकि उसमें बहुत सारे डस्ट मिट्टी होती है तो बिल्कुल किलियर्टी से साफ हो जाती है इसलिए मैंने आलू भी पहले ही भीगो के रख देते अब मैं ये चनों के साथ आलू डाल दूँगे तो गैस यहां पे मैंने एक कुक कर लिया है अब मैं ये चनी और आलू उबालने डाल दूँगी कुक कर में बॉयल करने के लिए तो गैस मैंने एक कुक कर में एट कर दिये हैं अब मैं इसमें एट करने जारी हूँ पानी पानी कम से कम हमें दो गिलास पानी डालना है तो guys मैंने यहाँ पे यह दो बड़े गिलास पानी डाल दिये हैं तो guys मैं यहाँ पे चनों के अंदर और अलू के अंदर आधा टी स्पॉन यहाँ पे नमक एड़ कर रही हूँ नमक हम इसलिए add करते हैं कि हम जैसे उबाल रहे हैं तो पूरे आलू के अंदर और चनो के अंदर अच्छे से नमक absorb हो जाए तो guys अब चलते हैं हम gas की तरफ, gas हम on करेंगे और pressure को हम gas में रख देंगे तो हमें wait करना है यहाँ पे 2 सीटी आने तक 2 सीटी में हमारे आलू अच्छे से उबल जाएंगे और चने भी तो guys तब तक हम इदर प्यास टमाटर की cutting कर लेते हैं तो guys मैं अब यहाँ पे प्यास टमाटर की cutting करती हूँ दो मैंने टमाटर लिये हैं और दो प्यास लिये हैं इनकी मैं cutting कर लेती हूँ तो गैस मैंने प्यास के कटिंग कर दी है वो में एक बाउल में अब कटिंग करेंगे हम टमाटर की टमाटर के हमें ऊपर का पोशन निकाल देंगे इसी तरह हमने प्यास के ऊपर का पोशन भी निकाला था यह देखो गैस टमाटर की भी कटिंग हो चुकी है टमाटर भी हम एक बाउल में डाल देते हैं तो गैज मैंने यहाँ पे कुछ कलिया लसन की ली है और एक टुकड़ा अधरक का लिया है तो हम अधरक के उपर का लेर हटा देंगे इसी तरह हम लसन की कलियों का भी पतले-पतले टुकड़ों में कटिंग कर देंगे ताकि हम जब इसको ब्लेंड करें तो अच्छे से ब्लेंड हो जाए तो गैज कुछ कलिया लसन की है वो मैंने अलग निकाल दी है जब हम प्यास टमाटर फ्राइ करेंगे तब डालेंगे तो गैज मैंने यहाँ पर इमान दस्ता लिया है मैं इसमें अद्रक को लसन की जो कलिया हमने काट के रखी थी इसका मैं पेस्ट बना लेती हूँ यहाँ पर यह दो से तीन में हरी मिर्च डाल दिये हैं और इसे हम कोट लेते हैं एक बाउल में तो गाइज के सभ्स नियां तो अब हम कटिंग कर लेते हैं कि यहाँ महाँ मैंने ग्रीन कुरिएंडर लीचियां कोट्ट के बिर ठी हो चुक्ए हैं तो गाइज हम चर लेते हैं कि हमारे चनए उबले हैं कि नहीं ये देखो बिल्कुल आलू उबल चुके हैं हमने चाकू की नोग को अंदर घुसा के देखा आलू के तो बिल्कुल उबल चुके हैं तो हम इसे हटा देंगे उबल गए बिल्कुल तो अब हम इसको थोड़ा सा कूल डाउन होने देंगे उसके बाद इसके छिलके उतार देंगे तो अब हम चक करेंगे यहाँ पे यह जो मैंने चने तो गैस मैं चने चक करके दिखाती हूँ आपको देखो मैंने फिंगर की साहता से इसे प्रेश करा था तो बिल्कुल अच्छे से ओबल गए है चने तो अब हम चलते हैं सबजी बनाने की प्रोसेस में तो गैस सबजी बनाने से पहले इधर मैं चने में जो पानी है उसे चान लेती हूँ यहाँ पे मैंने यह भगोना लिया है और यह चनी लिया है तो इसके उपर मैं यह जो मैंने चने लिये हैं वो मैं चान देती हूँ चने अलग हटा लेते हैं और पानी अलग तो गाइस जो हमारा ये चने का पानी है ये हम यूज करेंगे सबजी बनाने में इसे फैकिंगे नहीं क्यूंकि हमने चने का डस्ट अच्छी तरह से साप करा था अच्छी तरह से धोके रखा था तब हमने उबालने डाले हैं तो गाइस हम चलते हैं गैस की तरफ तो यहाँ पे मैंने गैस पॉन करा और पैन को गैस में रख दिया पैन को हम थोड़ा हीट करेंगे गरम होने देंगे उसके बाद हम इसमें ओयल एड़ करेंगे तो गैस हमारा पैन गरम हो चुका है इस स्टेज में यहाँ पे दो बड़े चमच मैंने ओयल लिये हैं तो मैं इसमें ओयल एड़ कर देती हूँ थोड़ा सा इसमें गरम होने देंगे तो गैस हमारा लाइट ब्राउन होने देंगे, तो गैस यह हमारे जीरे और धनिया के दाने लाइट ब्राउन हो चुके हैं, इस स्टेज में मैं यहाँ पे एक दालचीनी का टुकड़ा, और एक यहाँ पे तेज पत्ता, फूल चक, और तीन, यहाँ पे लॉंग, एड़ कर देती हूं, और क अधरक लासन का टॉल, पे दालचीनाय क लिएक पे आतर हो देहां जासब मौने ब्राउन हो चुके हैं, इस स्टेज में यहां पर जो मैंने चोटे शोटे आलू लिये थे वोयल करके वो मैं आड़ कर देती हूं इससे हमें फ्राइ करना है बहुत अच्छा टेस्ट ऑदा है फ्राइ करने से तो इससे भी हम प्याज के साथ प्राइ करेंगे तो गई आलू को हमें कम से कम तक एक आलू अधो तुड़ा दूप तक हमारे लो खोपला ना खोंद शुवागे ऐसा कुदे वेखंगे चले हैं क हलकी से पीस किनाला ही तो कुछा जाला है तो इस स्टेज में यहांस पशुशाया कोस्ती तो तो के लिए और शुट इसे पृटोंक शुरुत करें हैं तो गाइज मैंत्य तो गाईज मेने यहां पे तर माटर एat कर दिये जब हमने चनों को वॉयल करने के लिए रखा था तो अब हम church snow, जब हम आद्धा कूप नमक अद्ध करआट हम हें हमारे टमाटमाटर रप्यास नरम हा कुछे है grappling अब हममसाले अद्ध करीं गए वेखे मसाली पर रखेंगे 1 मिर्च ब्लिक बावडर 1 इस्पोन एड़ी पॉडर 1 अधन टीजब ₽ कॉस्मेजी लाल मिर्च 1 तावड़न धनिया पॉड़र और यहां पर एक चुटकी भर मैंने यहां पर ब्लेक पेपर एड़ कर दिया 125 क्राम और अधाटी स्पून यहां पर इलाची पाउडर तो गैस मैं इससे स्टोटे कर दोगी हमने इसमें सारे इंग्रीडियम्स ला ले हैं अब हम अच्छे से इनको मिला लेंगे सारे इंग्रीडियम्स मैंने एड़ कर दिये हैं तो हम इनको अच्छे से भून लेंगे मिला लेंगे अच्छे से स्टोटे कर देंगे और इस स्टेज में मैं यहां पर डाल दूँगी एक कप पानी चने का पानी है और इसे भी हम स्टोटे कर लेंगे तो guys मैंने इसमें सारे ingredients मिला लिये हैं अच्छी तरह से मसाले भुन चुके हैं अब हम डालेंगे इस stage चने जो हुमने उबाल करके रखे थे इसमें add कर तेंगे तो guys मैंने यहां पर यह سारे ingredients मिला लिये हैं अब मैं पर मसाले पकने के लिए यहाँ पर एक कटोरी में पानी डाल देती हूँ यह चने का पानी और इसे भी हम सौटे कर लेंगे तो गैस अब मैं इसमें धकन लगा देती हूँ और कम से कम हमें इसको पांस साथ मिनट तक ही पकने देना है उससे ज़्यादा निए तो उसके बाद हम इसे चेक करेंगे तो गैस मैं चेक कर लेती हूँ कि हमारी सब्ची बन चुकी है की नहीं तो गैस देखें किती अच्छी कंस्टेंसी आई हुई है किता अच्छा कलर आये हुआ है हमारी सब्ची का जरूर इस मैथर से जरूर करना और चनी की सब्ची जरूर बनाना तो गैस अब हमारी सब्ची बिल्कुल रेडी हो चुकी है अब हम इस स्टेज में यहां पर जो मैंने यह कटोरी यहां पर कोरियंडर काट के रखा था वो मैं एड कर देती हूँ है देखो गैस मैं बिल्कुल आपको पास से लिखाती हूँ कि हमारी सब्ची किती डिलीसियस किती प्रफेक्ट बनी है यह देखो तो अब मैं इस स्टेज में गैस आप कर देती हूँ और चलती हूँ सर्फ करने के तो इस मैं ने हे यहां पर शॉप करने के लिया है कायश का बाउल तो रपको दिया काघं़ कान्च बाउल तो इसलिए मैंने यहां पर निम वो एड़ कर दिया और यहां मैंने ग्रीन कुरियंडर लिया है इसे पर मैं सर्फ कर देती हूं तो गैस देखो हमारा यह जो मैंने बैंगोल ग्राम्स यानि कावेली चने की सबजी बनाए थी वो बिल्कुल रेड़ी है तो कैसे लगी आपको तुरंतर नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा और मैं मिलूंगी आपको न्यू वीडियो में न्यू रसेपी के साथ तब तक के लिए आप अपना ध्यान जरूर रखना बाई